हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो और यूट्यूब चैनल फोन फिक्स हैदरबात जैसे के फ्रेंड्स मेरा नामे फिरोज और मैं आपके लिए हर बार कुछ ना कुछ एक नया सोलुशन लेकर आता हूं जैसे आपने थमनेल देखा होगा और देखके समझ गया होगे आज हम बात करन के असका सब्सक्राई है वाले है जो के सूपर ओमो ब्ल भी और फेजर का 1 बैड़ी के साथ उड़ और यह जो एक बात कर आहा है पूरत को आज पर तक एक वीडियो नहीं मिलेगा दोस्तों इससे पहले मैं वीडियो चूरू करने पहले आपको बताना चाहूँगा यह फोन फिक्स हैच वाईडी का हमारा यूट्यूब चैनल है अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए है तो यहाँ पे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल अगन पे आल पे क्लिक कर दीजिए इससे क्या होगा फ्रेंड जैसे हमारे चैनल पे जो भी नए-ने वीडियो आ आते रहेंगे उसकी नोटिफेकेशन आपको मिल जाएगे और हमारा कोई भी वीडियो आप मिस नहीं करेंगे और यहां से आपको काफी सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी इसके लावा फ्रेंड्स हमारा फोन फिक्स हैदरावाद का पेज है फेस्बुक पेज यह हमारा ला रहें तो यहां से जाकर के solution ले सकते हैं आप काफी सारे हमारे जो students हैं यहां पे काम करते हैं जो कि हम यहां पर बताने की कोशिश करते हैं यह देख सकते हैं आप इस्टूडेंट के पास fastwood mode में mobile आया था उनने कैसे रिपेर किया क्या रिपेर किया सब कुछ यहां पे students बत training institute है जो कि अपने बचों का काम दिखाता है यहां पे आप देख सकते हैं नौमबर 27 लास्ट बैच के ही बच्चा है यह जो कि यहां पे काम डाल रहे हैं अपना काम पोस्ट उनका दिखा रहा हूं मैं आपको यह 27-2027-2022 का है यह सप्टमबर का बैच के student है देख सकते हैं आईफोन रिपेर कर रहे हैं जो कि सौदिया अरब से हमारे पास आये थे दोस्तों यह क्यों बताता हूं मैं यह बताने का reason यह फ्रेंड्स के यहां के बच्चे phone fix हैदराबाद के बच्चे यहां पे आप देख सकते हैं phone fix हैदराबाद यहां पे student ने भी यहां पे लिखा होता है हर एक के नीचे आपको यह देख सकते हैं यह 27 October का batch 2022 का batch है तो ऐसा नहीं friends के मैं बहुत पुराने पोस्ट आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं यह जितने भी पोस्ट आपको यहां पे देखने को मिल जाते हैं यह आपको बिलकुल latest ही होते है तो student कैसे repair कर रहे हैं क्या repair कर रहे हैं क्या level पे यह जा रहे हैं इनका आपको कोशिश करते हैं हम लोग काम दिखाने की हर student यहां पे हमारे साथ जुड़के होते हैं जो बच्चे है friends उनको हमसे support मिल जाता है और इनका support हमको मिल जाता है सब लोग मिल जुलके काम करते हैं ग्रूप में WhatsApp में एक साथ काम करते हैं तो सबका एक काम होते रहता है हजारों post है हजारों एक दो नहीं friends अगर आप यहां पे see all पे करेंगे और अगर आप नीचे आएंगे तो यहां पे friends सारे के सारे student के work किये हुए solutions आपको मिलेंगे जो के पूरे इंडिया में इस तरह का data आपको कोई भी show नहीं करेगा friends के बच्चे काम सीकर यह last batch के बच् बताते हैं friends यह सारे के सारे student के batch का नाम लिखा हुआ है उनका और उनके सारे हर जगा आप देख लेंगे thanks phone fix है यहां विल्कुल friend phone fix को यह thanks करते हैं क्योंकि इनको यहां से कुछ मिलता है दोस्तों इस तरह के post आप पूरे YouTube पे देख लीजे बड़े बड़े institute है काफी चिल करवाने के लिए teachers के पास पहले knowledge होने चाहिए वैसा काम उनको सिखाने का तरीखा आना चाहिए यहां पे आप देख सकते हैं 5th में के batch का बच्चा क्या बोल रहा है techno i7 का charging नहीं हो रहा था battery store नहीं हो रहा था charging schematic के port में उन्होंने देखा 0.6 उसके बाद step by step काम किये तो य इन्होंने यहां पे register को change किया जिसका register का value था 39 के यहां पे voltage divider circuit के throw इन्होंने इसको यहां पे निकाला कि उसका value क्या होनी चाहिए उसके हिसाब से यहां पे इन्होंने यह handset को बनाया है तो ऐसे friends काफी सारे यहां पे आपको post मिल जाएंगे जाए जाकर देखिए 27th December 27th January का booking चल रहा है उसमें आना है तो आप आ सकते हैं चलिए friends देना करते हुए शुरू करते हैं आज का video वीडियो अच्छा लगा जरूर लाइक कर देना शेर कर देना तो यहां पे friends मैं यहां पे एक diagram यहां पे open किया हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं और यहां पे मैं यहां पे जब class में आप लोग आते हैं तो मैं इसके throw नहीं बलके diagram के throw आपको पढ़ाता हूँ कि कौन सी कौन सी IC light के लिए use होती है अगर यहां पे बात करूँ friends मैं इसमें आप रेनो 5 में अगर देखेंगे तो super आमो LED के लिए यहां पे जो IC का इस्तिमाल किया है इन्हों आपने देखा होगा कि कि Samsung में आपको super आमो LED का display मिल जाता है तो जोस्तों जरूरी नहीं है कि यह light के लिए यह लोग यही IC use करें अगर मैं बात करूँ इसमें तो super आमो LED है बड़ यहां पे leg वाला IC यहां पे use किया गया है तो दोस्तों इसमें supply यहां क्या क्या होती है कैस basic needs क्या है basic requirement क्या है IC की क्या क्या उसको voltages चाहिए क्या signal lines चाहिए क्या CPU से उसको command चाहिए कब वो output निकालेगा boost voltage बनाने के लिए उसको क्या चीज़ों की जरूरत पड़ती है एक एक चीज में detail में बताता हूँ अगर आप इसमें देखेंगे तो यह सिर्फ और सीरीज और parallel component बताएगा और सीधा ले जाकर के आपको यहां पे display में आपको connector पर बता देगा के फला फला number pin पे आप यह voltages चेक कर लो तो दोस्तों voltages आते कब हैं कितने आते हैं कब आते हैं तो कौन सा IC चाहिए तो यह सारी चीज हम class में आपको सिखाते हैं जैसे के फ्रेंड्स यहां पे तो हमने देखा यहां पे lag वाला IC का इस्तिमाल किया गया है यह देख सकते हैं Vivo V21i जो के 5G हैंसट है फ्रेंड्स 5G की जो सबसे ज्यादा अगर वीडियोस आपको देखने को मिल जाएगी फोन फिक्स हैदराबाद के चैनल पे यूटूब पे मिल जाएगी हमारे चैनल पे तो यह देख सकते हैं फ्रेंड्स एक नया आपको मैं बता रहा हूँ अभी तक आपने देखा होगा लाइट का जो आईसी है उपर में बूर्ड में आपने देखा होगा और अब यह देख रहे हैं आप यहाँ पे चार्जिंग टाइप C का चार्जिंग का यहाँ पे सौकेट देख सकते हैं आप और यहाँ पे अगर आप देखेंगे फ्रेंट्स तो लाइट का इसी यहाँ पे लगा गया है यहाँ फ्रेंट्स यह यूटूब की इस्ट्री में पहली बार आप देख रहे होंगे इस तरह का वीडियो आपको देखने भी मिलेगा नहीं यह सब रिसर्च पॉनविक हैदराबाद की टीम रिसर्च करती है और हमारे इस्टुडेंट्स को बहुत अपग्रेट करते हैं काफी ज्यादा हद तक उनको अपडेट करते हैं जो के जाकर काम कर लेते हैं अगर आपके टीचर ने आपको यह सारी चीज नहीं बताई तो मुझे दोस मत देना फ्रेंट्स बागी फोनविक्स के जितने भी इस्टुडेंट्स हैं उनको यह चीज मिलते रहती है और हमारे यूटूब के सब्सक्राइबर्स और फालोर्स जितने भी हैं उनको मैं बताने ही कोशिश करता हूँ कि नहीं नहीं चीजे मार्किट में क्या आ रही है काफी सारा अपडेट हो चुका है एंड्रॉइड में फ्रेंट्स दो-दो मदर्बोर्ड आ रहे हैं जिसको हम जैसे आईफोन X वगारा में आप देख सकते हैं तो नीचे भी एक आपको PC भी मिलेगा उसके उपर एक और PC भी लगा हूँ मिलेगा डबल डेकर जिस तरह से होता है वैसे ही आपको मदरबोर्ड देखने मिल जाएंगे अब यह जो देख रहे हैं फ्रेंट्स इसका जो आप कनेक्टर वगारा देखेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं यह डिस्प्ले का कनेक्टर यहाँ पे लगता है यहाँ से डिस्प्ले में से कनेक्टर निकलेगा और यहाँ पे लगएगा तो फ्रेंट्स यह एक नया सरकिट है जो के Supra Amo LED के लिए होता है तो यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो यह भी वही बताएगा आपको कि इस तरह से supply न होती है इधर से यह out होती है तो यह green line क्या है blue line क्या है इनने color क्यों कर दिया इसको समझने के लिए लेकिन जब आप diagram के through अगर समझ लेंगे अगर आपको इस तरह का hardware का solution भी नहीं मिलेगा तब भी आप mobile repair कर सकते हैं जो कि हम आपको life class में बताते हैं कि कैसे IC को पचायना है कैसे हम check करें कि यहाँ पी आप देख सकते हैं काफी सारे pinों का इन्होंने NC छोड़ दिया है तो यह क्या सारे NC होते हैं क्या सारे ground pins होते हैं यही चीज मैं आपको सिखाता हूँ जैसे अगर आप इसमें देखेंगे 25 ball का यह एक IC है अगर आप count करेंगे तो यहाँ से 55 spinों किसे हैं तो 25 spin में 25 ball में क्या supply कब इन होती है VSYS यहाँ पे लिखके है जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे supply VPS का supply आ रहा है यह देख सकते हैं तो उपर से main board से यहाँ पे आपको VPS देखने को मिलेगा जो के चार old जो के IC में यहाँ से in हो रहा है और यहाँ पे एक boost coil के throw वापस switching के लिए यहाँ पे इस number pin पे और यहीं से वापस अगर आप देखेंगे तो यहाँ से एक boost coil लगके है यहाँ से भी यह इन हो रहा है यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एक दो और तीन coil यहाँ पे भी दिख रहे हैं यह एक टेकनिक है फ्रेंज सीखने की समझने की जो कि आपको एक अच्छा training center एक अच्छा institute एक अच्छा teacher आपको सारी चीज़ें बता सकता है बहुत सारे चीज़ें होती हैं जो लोग आए कि बच्छों को सारी चीज़ नहीं देते हैं बुला कर उनका time तो पूरा ले लेते हैं उनसे पैसा तो पूरा ले लेते हैं लेकिन सारी चीज़ उनको नहीं मिलती है वहाँ से उसके बाद वो नाउमीद हो जाते हैं उसके बाद वो समझते हैं कि सारे institute वाले एक जैसे तो फ्रेंट्स यही चीज है अगर आप कोई भी चीज़ खरीदने जा रहे हैं तो अच्छी से अच्छी चीज़ खरीदें चलए कि ऐसी जगह पे मत जाएए जहां पे बिल्कुल कम फीस ली जा रही है ऐसी जगा पे बिल्कुल मत जाएए जहां पे हजारों जहां पे पचास-पचास-शाठ बच्चों को बढ़ा के पढ़ाया जा रहे हैं दोस्तों फोन फिक्स हैदराबाद में आपको limited seat होती है और यहां पे हम पचास-पचास बच्चों को बढ़ा के बिल्कुल नहीं पढ़ाते हैं और 10 घंटा class होती है no Sunday, no Monday यहां पे कोई time देगा नहीं जाता है 10-12 घंटे ज्यादा यहां पे class होती है hostel में भी आपको इन सारी ICों का क्या काम है इसका नाम क्या होता है इसके full forms क्या है कितने voltages कब आते हैं यह सारी चीज़ hostel पे भी आपको यहां पे हम आपको काम देते हैं तो यहां पे friends एक मोटा मोटा मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि मैंने यह solution ही समझ लीजी आपको इन लाइनों के बारे में मैं समझा रहा हूँ आपको और अच्छे से अगर सीखना है एक तजरुबे से सीखना है एक experience से सीखना है एक professional technician बनना है तो phone fix हैदराबाद आप join कर सकते हैं कभी भी call करिए whatsapp करिए detail ले लिजीए devoclass लीजीए कभी भी आ सकते हैं phone fix हैदराबाद अगर आप आना चाते हैं तो हमारा batch 20 दिन का होता है जिसमें बच्चों को zero से लेके hero level तक zero से hero याने basic से लेके super advanced level तक यहाँ पर हम course इखाते हैं जितने भी इंडिया के अंदर mobile repairing के courses चल रहे हैं भले ही कोई institute वाले उसको अलग-अलग नाम से बुला रहे हैं तो नाम आप समझ जाते हैं आप समझदार हैं तो कितने भी नामें लगा ले friends लेकिन mobile का जो training है friends उसमें नाम लगा लगा कर आपको confuse करेंगे फला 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 नाम होती हैं जिसके अंदर दो चीज़ की बहुत जरूरी है एक है हैंडिस्किल का काम और दूसरा है सर्किट की लाइनों की knowledge हमारे mobile के अंदर कोई subjects नहीं है friends हम तिर्व hardware, software और EMC ये तीन तरह के एक हमारे पास जो होती है mobile के अंदर तीनों काम आपको आने चाहिए लेकिन market के अंदर आपको नए नए नाम बता बता कर confuse करेंगे आपको call कर करके confuse करेंगे आप सोचेंगे कि इसमें भी एक अलग-अलग level का कुछ काम सीखने मिलेगा दोस्तों mobile का जो काम है अगर आप basic level का काम सीखेंगे तो आप कुछ income नहीं कर पाएंगे बिल्कुल basic सी income वो आपकी होगी दोस्तों अगर आपको काम सीखना है एक बार सीखेंगे अच्छे training institute को जाके सीखें अच्छे teacher के पास सीखें और अच्छी तरह सीखें आप सोचते में पास का institute चला जाओंगा कम फिस कहां है वहाँ चला जाओंगा या फिर आप देखेंगे बड़ा शेहर कहां पे है बड़ा शेहर बिल्कुल मत देखिए आप अच्छा institute देखिए और ये देखिए कि क्या इनके पास के बच्छे जाकर के इस तरह का काम कर पा रहें के नहीं भी कर पा रहें काम कर पा रहें तभी आप ऐसे training center जाएए याँ पे आप देख सकते है जितने भी ये data sheet बने हुए देख सकते हैं ये हमारे student से हमने बनवाते हैं और हम खुद इस तरह के डाइगरांज बना करके student को देते हैं कि कहाँ पे क्या supply आनी चाहिए जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे ज्यादतर आपको काम किये हुए post मिलेंगे students के तो यहाँ से आप solutions भी कावी सारे ले सकते हैं तो friends यहाँ पे अगर बात करूँ 25 बॉल में तो यहाँ पे आप देख सकते हैं VPH की supply यहाँ से हो करके इस IC में यहाँ पे यहाँ पे पिंग कलर की जो line देख रहे हैं आप यह dark pink यह VPH का इसको supply यहाँ पे मिल जाता है इसके अलावा friends अगर आप देखेंगे यहाँ पे total इसमें इन्होंने सिर्फ input में एकी line बताईए इसके अलावा friends इसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ground pins होते हैं जो के यहाँ पे इन्होंने छोड़ दिये NC इसके अलावा friends यहाँ पे light के लिए ELA VDD यह जो supply होती है friends हमारी जैसा के normal में हम anode और cathode बोलते हैं तो इस तरह से हमारा boost voltage यहाँ पे बनता है यहाँ तो मिला था आपको चार वोल्ट लेकिन यहाँ से जो आउट होकर के display पे आएगा यहाँ पे खरीब खरीब सास से लेके 7.3 7.5 के असपास यहाँ पे आपको voltage मिल जाता है जो के यहाँ पे आप देख सकते हैं EL, VSS और EL, VDD यह वही हमारी लाइने होती है फ्रेंज जो के हम VSN और VSP बोलते हैं जो के Android में अगर normal TFT डिस्पले में आप देखेंगे तो VSN, VSP, डिस्पले positive डिस्पले negative जिसको हम कहते हैं तो यही वह लाइने हमारी जिसमें plus 5 हमारा होता है EL, VDD और minus 5 होता है EL, VSS तो फ्रेंज यह IC काम जब करती हैं जब इसको enable signal मिलते हैं जो के हमारा EL on 1 और EL on 2 जो के यहाँ से आप देख सकते हैं डिस्पले लगने के बाद यहाँ से इसको इस IC में यह दो जो blue और green गोले आप दिख रहे हैं इसको enable यहाँ से मिलता है तब जाकर के यह IC अपने outputs निकालती है तो इसके अलाव फ्रेंज यहाँ पे आपको series में और parallel में कुछ component मिल जाएंगे जिसा parallel में यहाँ पे capacitor लगके है normal में अगर आप देखेंगे तो आपको series में एक rectify diode या किसी और diode का इस्तिमाल करके light section में आपको देखा होगा बट फ्रेंज यह super arm reality में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है diode का इस्तिमाल नहीं किया जाता है इसमें cathode lines नहीं होते हैं तो इसको कैसे समझना है यह सारी चीज मैं आपको class में बताऊंगा तो यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो EL on 1, 2 और यहाँ पे minus 5 और यहाँ पे हमारा 7 वोल्ट और यह वाला हमारा VPH voltage जो के MediaTek प्रोसेसर है इसमें यहाँ पे VSWise voltage system इसमें आता है और यहाँ पे हमारा plus 4.6 के आसपाद voltage मिल रहा है यहीं सारी चीज आपको यहाँ पे display connector पे देखने को मिल जाएगी यह देख सकते है friends यहाँ पे इतनी सारी supply आपके display connector में आपको check कर रहा है और यह जो handset आप देख रहे हैं यह reno 5 का handset मैंने यहाँ पे open किया है और इसके अलावा अगर बात करूँ V.O.Y. V.21i 5G handset का जो के light section अगर आप काम करेंगे friends कभी भी तो main board में ना करके नीचे जो sub board है यहाँ पे आपको काम करना है light section के लिए इसका display का connector light का connector यहीं पे है इसका light ICB यहीं पे है यहाँ पे mic वगरा देख सकते हैं आप और यहाँ पे अगर आप देखेंगे इसका type C का connector है और यहाँ पे आप और भी supply हैं आती है जो नीचे की supply हैं होती है इस connector में हो करके आती है तो यह सारी चीज यहाँ पे है तो friends उमीद करता हूँ कि अगर आपको एक अच्छे से technician बनना है यह तो friends हो गया hardware का solution लेकिन हम जो आपको यहाँ पे class में सिखाते हैं friends circuit की knowledge देते हैं एक एक line की tracing बताते हैं कैसे डूड़ना है यह तो हर बार borneo वाला हमको बना के नहीं देगा या फिर कोई और stack का diagram है मैंने जो open किया है यह stack tool वाला hardware नहीं बनाएगा अगर यह ना भी हो तो कैसे check करें कौन सा IC light के लिए use किया जाता है normal IC है या ball वाला IC है या lag वाला IC है TFT display है super armor LED है कौन सा light section इसमें लगा गया है PMI का इस्तिमाल किया या PML का इस्तिमाल किया D8 12 ball के IC यूज़ कर रहा है या 6 leg का new light IC यूज़ कर रहा है तो ये आपको जाना बहुत जरूरी है जो कि हम class में आपको सिखाते हैं दोस्मों वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है लेंती हो रहा होगा उमीद करता हूँ इसमें आपको मैंने एक overview समझाने ही कोशिश की है जब आप class में होते हैं तो हमारा 10 से 12 घंटे का practical class होता है जिसमें एक एक subject को हम एक दिन पूरा लगाते हैं और अच्छे से समझाते हैं उसके बाद भी उनको revision कराते हैं और live practical यहाँ पे classes होती हैं आप लोग काफी सारे handset आपके साथ जो लाते हैं वो आप repair कर लेते हैं तो यहाँ पे एक live mobile में क्या-क्या चीज होनी चाहिए okay mobile में सारी चीज आपको बताते हैं fault है तो कहां से fault आया है fault finding आपको बताते हैं कि कौन सा भी section हो कैसे fault को find out करना है क्या component missing है series में कोई problem है या कोई IC से problem है line leakage हो चुकी है track break हो चुका है या कोई component parallel का shot हो चुका है या IC में दिक्कत है या display में दिक्कत है ये सारी चीज step बे step आपको बताते हैं तब जाकर कि आप कोई भी handset को easily repair कर सकते हैं दोस्तों हम जो handset को देखते हैं CPU wise chip wise देखते हैं sock wise देखते हैं कि कौन सा CPU इसमें लगके है आप model बिलकुल मत देखिए ये आपको देखना है कि इसमें CPU कौन सा है उसके साथ कौन सी light IC का इस्तेमाल किया जा रहा है ये एक knowledge होती है फ्रेंड जो कि हम आपको live class में देते हैं दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो ज़रू लाइक कर देना share कर देना थोड़ा सा वीडियो lengthy हो रहा है लेकिन दोस्तों आपको मैं कोशिश करता हूँ कि अच्छी से समझाओं क्योंके फ्रेंड बहुत सारे ऐसे students हैं हमारे जो कि यहां वाँ भटक जाते हैं बार-बार call करके उनको बुलाया जाता है phone fix हैदरावाद की दरफ से कभी आपको call नहीं करते हैं कि दुबारा क्या सर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं लेकिन आपको बहुत सारे institutes में से ऐसे लड़कियां call करेंगे बार-बार आने के लिए पूछेंगे बाखी friends आपका decision होता है पैसे आपके है life आपकी है business आपका है और आपको आगे जाना है और मेहनत आपको करनी है अगर आपका business आपको आगे ले जाना है आपकी income बढ़ानी है तो मेहनत भी आपको करना होगा तो थोड़ा सा time जरूर ले लेना किसी भी training center को जाने से पहले बाखी friends मिलते इसी तरह से किसी और next video में और जो बच्चे 27 December में आने वाले आप से मिलता हूँ में कोर्स के अंदर thank you very much friends